चाय चाय गरम चाय, राम प्यारी की चाय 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 लो भाई, गरम गरम चाय लो चाय। भाई कैश तो नहीं है, पेटीएम होगा? पेटीएम नहीं है। अरे भाई तो गूगल पे ले लो। गूगल पे भी नहीं है। तो चलो फ़ोन पे तो होगा। नहीं भैया मेरे पास फ़ोन पे भी नहीं है, बस क्रिप्टो है। आइला ये क्रिप्टो क्या है? तो यही सही टाइम है कि आप सीख लें कि cryptocurrency होती क्या है, क्योंकि जिस तरीके से डिमोनेटाइजेशन हुआ था और सब लोग यूपीआई, पेटीएम, फ्री चार्ज, मोबीक्विक में स्विच कर गए थे, यही सही टाइम है कि आप भी अभी से cryptocurrency का एडॉप्शन स्टार्ट कर लें, क्योंकि आने वाले टाइम में cryptocurrency ब्लॉकचेन की बहुत डिमांड होने वाली है। तो जानते हैं कि cryptocurrency है क्या? अगर बहुत सिंपली बताएं तो cryptocurrency एक डिजिटल कैश है। अब आप इसे अमेज़ॉन से कुछ खरीदने के लिए यूज़ कर सकते हो, होटल बुकिंग के लिए यूज़ कर सकते हो, आपको कुछ ऑनलाइन ख़रीदना हो, कुछ पेमेंट्स करने हो, तो आप इस cryptocurrency से सब कुछ कर सकते हो। अब आप कहोगे भाई ये तो ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है, जो हम लोग हमारे पास में जो डेबिट कार्ड होते हैं, इंटरनेट बैंकिंग होती है, या फिर जो हमारे पास वॉलेट्स होते हैं, वो तो उससे तो हम ऑलरेडी ये काम कर सकते हैं, तो ये कैसे अलग है? अब फ़िलहाल अगर हम उसकी एप्लीकेशंस को देखें तो ये बहुत सिमिलर लग रहे हैं, लेकिन cryptocurrency existing digital payment से बहुत ही डिफरेंट और बहुत ही यूनिक है। तो ऐसा है क्या cryptocurrency में जो इसे यूनिक बनाती है? पहला तो ये कि इसमें कोई मीडिएटर नहीं होता। फॉर इंस्टेंस, अगर आपको किसी एक बैंक से दूसरे बैंक में पैसा भेजना है तो आपको अपने बैंक से रिक्वेस्ट करनी पड़ती है, मतलब आपको अपना पैसा किसी और को देना पड़ता है, फिर आपको जो बैंक होता है वो किसी और थर्ड सेकंड इंसान के में अकाउंट में ट्रांसफ़र करता है। ऐसा cryptocurrency में नहीं होता है। इसमें जो आपको अगर किसी को ट्रांसफ़र करना हो फ्रॉम ए टू बी तो डायरेक्ट ट्रांसफ़र होता है। तो सबसे पहले तो ये बेनिफिट है। आ, दूसरा बेनिफिट ये है कि ये सेंट्रलाइज्ड नहीं है, ये एक डिसेंट्रलाइज्ड है। इसका मतलब क्या होता है? फॉर इंस्टेंस समझिए, अगर आपके पास अभी जो भी जहाँ पे भी आपका अपना बैंक अकाउंट होगा, वो सारे बैंक अकाउंट उनके ब्रांचेस होते हैं, वो एक रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से कनेक्टेड कनेक्टेड होते हैं। तो ऐसे ऐसे पूरी तरीके से हायरार्की चलती है, तो उसमें आपको कुछ भी करने के लिए परमिशन लेना पड़ता है, वेराज इसमें नहीं होता है। इसमें क्या होता है कि अगर आपको किसी को भी पैसा ट्रांसफ़र करना है तो आप डायरेक्ट कर सकते हो, आपको किसी की भी परमिशन की ज़रूरत नहीं है। इसका तो बहुत बड़ा बेनिफिट है। पहला बेनिफिट तो ये, क्योंकि ये डिसेंट्रलाइज्ड है, इसका मतलब कि मैं एक बैंक बन सकता हूँ, मेरा एक फ्रेंड है वो भी एक बैंक बन सकता है, उन्हें सिर्फ अपने एक सिस्टम में सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना होगा। इससे क्या होगा कि सपोज़ अगर मेरे मैं भी इन अवेलेबल नहीं हूँ तो जो मेरा दोस्त होगा वो ट्रांजैक्शन को वेरीफाई कर सकता है।
तो सोचिए जो एग्जिस्टिंग बैंक सिस्टम है उसमें क्या होता है कि Monday to Saturday nine to five ही या फिर टेन टू फोर ही काम हो सकता है। इसमें क्या होता है कि बहुत लिमिटेड टाइम रहता है आपके पास में। अगर आपको किसी को पैसा ट्रांसफ़र करना हो और बैंक बंद हो तो आप नहीं ट्रांसफ़र कर पाओगे। ऐसा लेकिन cryptocurrency में नहीं होता है, क्योंकि हर एक इंसान हर एक इंसान जिसने अपने अपने कंप्यूटर में या मोबाइल में वो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया हो, वो एक नोट की तरह काम करता है और हर नोट के पास पास में अपना एक एक डेटाबेस का कॉपी होता है। तो फॉर इंस्टेंस अगर मैं अवेलेबल नहीं हूँ किसी ट्रांजैक्शन को कंप्लीट करने के लिए, तो ऐसे कई सौ लोग और होंगे जो उस टाइम जगे होंगे या फिर उनका सिस्टम ऑन होगा और वो उस ट्रांजैक्शन को वेरीफाई करके मनी को ट्रांसफ़र कहाँ से कहाँ करना हो तो वो कर देंगे। तो ये भी एक बेनिफिट है। दूसरा बेनिफिट ये कि फॉर इंस्टेंस समझिए कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया <laughs> मुझे नाम लेना चाहिए, सोचिए कोई भी एक बैंक, उनका सर्वर जहाँ पे पूरा आपके अकाउंट का डिटेल हो वो डिलीट हो जाए। अब अगर वो डिलीट हो जाएगा तो आपके अकाउंट में कितना पैसा है ये बताना बहुत मुश्किल हो जाएगा। वेरेस ऐसा cryptocurrency के साथ में नहीं होता। जैसे मैंने अभी कहा कि हर एक नोड या फिर हर एक वो इंसान जिसने आ, वो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया हो या फिर खुद के एक इंडिविजुअल बैंक एक्ट कर रहा हो, उन सब के पास में उस डेटाबेस का कॉपी रहता है। तो फॉर इंस्टेंस अगर मेरे पास वो डेटाबेस का कॉपी डिलीट हो गया तो ऐसे कई सौ लोग और होंगे जिनके पास में वो डेटाबेस का कॉपी होगा। तो उससे क्या होगा कि डेटा के लॉस होने के भी कम चांसेस हैं। तो अभी तक तो हम लोग ने बात किया कि cryptocurrency के बारे में बात कर रहे हैं, हमने उसके एडवांटेजेस पढ़ लिए, कैसे यूनिक क्या है। लेकिन मैं ये बताना तो भूल ही गया कि cryptocurrency का एक्चुअली मतलब क्या होता है। देखिए, cryptocurrency बना है दो वर्ड से, क्रिप्टो और करेंसी। क्रिप्टो मतलब कि कोई ऐसी चीज़ जिसे छुपाई गई हो या फिर कोई ऐसा कोड यूज़ करके उसे सीक्रेट बनाया गया हो, ठीक है। क्रिप्टो का मतलब ये होता है, ये एक्चुअली आता है क्रिप्टोग्राफी से। और करेंसी मतलब करेंसी, तो एक ऐसी करेंसी जो क्रिप्टोग्राफी के ऊपर में बेस्ड हो वो होती है हमारी cryptocurrency. और जो पूरी cryptocurrency ये आपके कोड बेस्ड चलती है, आपको जो पूरा ट्रांजैक्शन रहता है पूरा एनक्रिप्टेड रहता है एंड कोई इस ट्रांजैक्शन को चेक नहीं कर सकता है किसने किसे भेजा है। तो बहुत ही डिस्क्लोज्ड तरीके से चलता है ये पूरा करेंसी। अभी एक एक्स्ट्रा चीज़ और भी है समझने की कि crypto wallets क्या होते हैं। अब जिस तरीके से आपके पास में पेटीएम वॉलेट होता है, गूगल पे का वॉलेट है, आपके पास में यूपीआई का भी वॉलेट है, आपके पास फ्री चार्ज का वॉलेट है, इन सबसे क्या कर सकते हो आप, ट्रांजैक्शन कर सकते हो। उसी तरीके से अगर आपको cryptocurrency में ट्रांजैक्शन करना हो तो आपको एक वॉलेट चाहिए। वो कौन कौन सा वॉलेट है, बहुत सारे वॉलेट अवेलेबल हैं। अगर आपको वज़ीरएक्स यूज़ करना हो, बाइनेंस एक एग्जांपल है, कॉइनडेस्क एक एग्जांपल है, तो ऐसे बहुत सारे टाइप के crypto wallets है मार्केट में जिसे आप यूज़ कर सकते हो।
तो ये था बहुत ही simple explanation of what is cryptocurrency. I hope आपको एक, थोड़ा समझ आया हो। अगर ये वीडियो आपको कैसे लगी आप प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और आपको इस टाइप की वीडियोस चाहिए वो भी ज़रूर बताइएगा, मुझे वीडियोस बनाने में ज़रूर हेल्प होगी। कुछ भी क्वेश्चन हो आपको इससे रिलेटेड तो कमेंट्स में ड्रॉप करना मत भूलिएगा। आई मेक श्योर कि मैं सबको आंसर करूँ। And that was all in this video. अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना। My name is Stephen Simon and I will see you in the next video.